औुम शनिचराए नमे, सनी देब को पिर्यय हैं ये दो राशियाँ देखकर आप भी न्याय के देवता की किरपदृष्टी देखेंगे, हर राशी के शौमिग गरह होते हैं, आप सभी जानते हैं, लेकिन नहीं जानते तो मैं बता देती हूं कि सनी देब को दो पिर्यय बो आप लोगों तक पहुचाती रहूं, हर छोटी छोटी वो चीज़ जो पूजा से सम्मंदित है, हर रासी के स्वामी गِّरह होते हैं, स्वामी ग्रह का राशी पर पूरा पिरभाव रहता है, कुम और मकर राशी के श्वामी ग्रह शनीदेब रहता है, इन राशी उपर को पिर्शन रखते हैं तब ही हमारे सारे कार्य बनते हैं अगर आप सोचें कि आपके कोई भी कार्य अटक जाता है या नहीं चल रहा तो आप समझ जाना कि आपके सनी देव महराज रुष्ट हैं आपसे तो इसलिए धार्मिक अनुसार सनी देव को कर्म फल दाता कहा जाता है शनी देव कर्मों के हिसाब से ब्यक्ति को फल देते हैं जोतिसी में सनी को पापी ग्रह कहा जाता है शनी के एसुप प्रभावों से हर कोई शुरक्सित रहना चाता है जहां सनी के एसुप प्रभावों से ब्यक्ति का जीवन बूरी तर राजा बन जाते हैं जोतिसी में बारे राशियों का बढ़नन हैं हर राशी के स्वामी गिरह होते हैं स्वामी गिरह का राशी पर पूरा पिरभाब रहता है कुम और मकर राशी के स्वामी गिरह शनीदेव हैं इन राशियों पर सनीदेव की बिसेश किरपा रहती है कुम्ब और मकर राशी के जातकों के बारे में कुम्ब राशी सनी देप कुम्ब राशी के स्वामी है कुम्ब राशी के जातक काफी शरल स्वभाप के होते हैं जिस वज़े से सनी देप इन पर विसेश किरपा रखते हैं कुम्ब राशी के जातक हमेशा दूसरों की मदद के लिए तयार रहते हैं और सनी देव इन लोगों से फिर्षन रहते हैं जो दूसरों की मदद करते हैं कुम्ब राशी वाले धन के मामले में भाग्याशाली होते हैं इन लोगों को धन से सम्मंदित परिशानियों का सामना कम ही करना पड़ता है मकर राशी वाले मकर राशी के श्वामी जो हैं सनी देव हैं मकर राशी के जातकों पर सनी देव महरवान रहते हैं मकर राशी वालों का आर्थिक पक्ष मजबूत होता है सनी देव से मकर राशी के जातक दुष्टों से दूर रहते हैं मकर राशी के जातक किस्मत के भी धनी ह इनके स्वभाब के कारण सनी देव इस रासी को के जातकों से पिरसन रहते हैं अगर आपको लगता है कि कौन सी रासी में या आपको की रासी कौन सी और कुछ जानना चाहते हैं तो प्लीज कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ लीजे आगे कि आपको जान करें या किसी को क सी इसकी जरूरत है बागी हमारी कोसिस रहती है आप लोगों के लिए कि कुछ अलग कुछ नया आप लोगों तक पहुँचाते रहे तो प्ली जह लगदानी चैनल को सस्क्राइब कर लीजे और लाइक करना ताकि आगे की वीडियो की निटकैफिकेशन आप लोगों तक पहु हो जाती रहा हूं तो प्लीज आप सस्क्राइब कर लीजे ओम शनी चैनल